हेलो फ्रेंड्स, मैं Rahul Jain namokar gaming world channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, काफी दिनों से मैं लाइव स्ट्रीम में नोटिस कर रहा हूं कि एक गेम की डिमांड सबसे ज्यादा आ रही है और उस गेम का नाम है पेसिफाई, जिसका वॉलपेपर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और मुझे नहीं पता था यार, एक्चुअली इस गेम के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं था कि ये गेम किस जॉनर की है, लेकिन इसका वॉलपेपर देखकर मुझे पता चल गया कि ये एक हॉरर गेम होने वाली है। और अभी ये भी नहीं पता कि ये गेम हमें किस किस प्लेटफॉर्म पर खेलने को मिलेगी, तो आज आपके सामने मैं एक्सप्लोर करने वाला हूँ। और आज रात हम इस गेम की लाइव स्ट्रीम करने की प्लानिंग कर रहे हैं, तो ये भी देखेंगे कि ये गेम कितने प्राइस की है, तो इसे साथ ही साथ परचेस भी करेंगे। तो मैं सबसे पहले चलता हूँ यहाँ पर अपने स्टीम अकाउंट पर, क्योंकि ये गेम मुझे पीसी पर ही अवेलेबल दिखाई दी। मैंने पी एस फोर पर चेक करने की कोशिश की तो वहाँ पर मुझे नहीं दिखाई दिया। और वैसे भी यूजली आप जितनी भी गेम्स देखते हैं तो कंसोल के कंपेयर में पीसी पर गेम सस्ती पड़ती है। तो यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं पैसिफाई। तो दोस्तों बहुत ही नॉमिनल प्राइस पर ये गेम हम परचेज कर सकते हैं, ओनली वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ की। तो मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि इतने कम प्राइस की होगी ये गेम। तो थोड़ी सी इसकी डिटेल भी पढ़ेंगे यहाँ पर गेम के बारे में कि लोग ऐसा क्यों इसकी इतनी डिमांड कर रहे हैं। तो यहाँ पर इसका थोड़ा सा सिनेरियो इन्होंने दे रखा है कि इस गेम में आपको क्या मिलेगा।
गाइस बात करें गेम के स्टोरी प्लॉट की तो एक घर है जिसके अंदर रिपोर्ट किया गया है कि एक इविल है। आप जानते हैं बुरी आत्मा को कहा जाता है। Something about an old funeral parlour offering a last chance to talk to their dead loved ones. यहाँ पर एक फ्यूनरल पार्लर की भी बात की गई है। आपको पता है जहाँ पर दाह संस्कार किया जाता है, खासतौर पर शमशान घाट या उससे कंसर्न पार्लर है जो कि अपने लव्ड वन से, मरे हुए लव्ड वन से बात करने का आखिरी चांस प्रोवाइड करता है। ऐसा सुनने में आता है इस जगह के बारे में। प्लस इस जगह की कुछ लाइट से कंसर्न, लाफ्टर से कंसर्न, यानी तेज़ तेज़ जैसे डरावनी हंसी होती है, एक लड़की से कंसर्न, कुछ मिसिंग लोगों से कंसर्न भी चर्चाएं हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हर इंसान इन्हीं बातों के बारे में अगर क्लेम करता है तो हमें एक टीम को लेकर इस प्लेस को चेकआउट करना है। आप देखेंगे कि इस गेम को रिलीज़ हुए near about one and half year हो चुका है, क्योंकि ये ट्वेंटी थर्ड फरवरी 2019 को रिलीज़ हुई थी। रिसेंट रिव्यूज़ भी इसके काफ़ी पॉजिटिव हैं और अगर प्रीवियस टाइम से भी कंसर्न रिव्यूज़ की बात करें तो सभी पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं। तो आज हम लाइव स्ट्रीम में देख लेंगे कि आखिर ये गेम कैसी है। जहाँ तक बात है इसके डेवलपर्स की तो उनका नाम है शॉन हिचकॉक एंड पब्लिशर हैं एस के एच ऐप्स।
इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि एक हॉरर मल्टीप्लेयर गेम है जिसे आप कॉप मोड में भी खेल सकते हैं। तो ये गेम का सबसे बड़ा एडवांटेज है, क्योंकि नॉर्मली जो भी हम गेम्स खेलते हैं हॉरर गेम में खासतौर पर मल्टीप्लेयर नहीं होता, वो ज़्यादातर आपको कैंपेन मोड ही प्रोवाइड कराते हैं। लेकिन यहाँ पर इन्होंने कॉप दिया है, तो इससे क्या होगा कि जो भी हॉरर गेम को ज़्यादा खेलते नहीं है यूजली, जैसे कि हम अपनी बात करें तो हमारे लिए ये एक प्लस पॉइंट है कि अगर आप लोग हमारे साथ खेलेंगे तो हमें थोड़ा डर कम लगेगा और हम आपके साथ जो भी इसके अंदर टास्क दिए होंगे वो इजीली कंप्लीट कर पाएंगे। तो आप लोग भी हमारे साथ इस गेम को एक्सेस करके खेल सकते हैं। तो आज हम आपके साथ ये गेम मल्टीप्लेयर खेलने वाले हैं।
आप लोग भी रेडी हो जाइए, जिन्होंने भी गेम परचेस कर रखी है या करने वाले हैं आज, तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए। तो अब बात करते हैं गेम का सेटअप कितने जीबी का है, तो उसके लिए भी मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं गेम की सिस्टम रिक्वायरमेंट्स भी हैं यहाँ पर, मिनिमम एंड रिकमेंड। तो ये नॉर्मली आपके जितने भी आपके पास पीसीज हैं ये सब में सपोर्ट कर जाएगी, तो उसके लिए आपको कोई बहुत ही हाई एंड पीसी नहीं चाहिए। और गेम की स्टोरेज की बात करें तो टू जी बी का स्पेस आपको मेंटेन करके चलना है, तो ये नॉर्मली होता ही है हमारे कंप्यूटर में, तो कहने वाली कोई बात ही नहीं है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन दे रखे हैं परचेस करने के लिए भी, purchase to myself and purchase as a gift. तो अगर मुझे अपनी किसी फ्रेंड को शेयर करना हो या उसे गिफ्ट देना हो तो वो भी हम कर सकते हैं, लेकिन ये फिलहाल हम अपने लिए परचेस कर रहे हैं, तो परचेज टू माई सेल्फ करते हैं। और आईडी हमने पहले से ऑलरेडी लॉगिन कर रखी है, फिर भी यहाँ पर रिमेंबर कर देते हैं। ये हमारी आईडी आप देख सकते हैं namokar gaming world के नाम से है, तो आप लोग हमें फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं इस पर। और यहाँ पर दोस्तों अब हमें डिटेल डालनी होगी, तो ये पोर्शन को हम करते हैं स्किप। तो गाइस आप देख सकते हैं कि हमने गेम परचेस कर ली है और यहाँ पर हम कर लेते हैं अब इसे डाउनलोड। तो इस पर हमें सिंपल सा क्लिक करना है। इसके अलावा हमने और भी गेम डाउनलोड कर रखी है यहाँ पर, तो ये दिखा रहा है कि आपकी आठ मिनट के अंदर गेम डाउनलोड हो जाएगी। वैसे भी आपको पता है कि दो जी बी का सेटअप है तो कितनी गेम स्पेस लेगी यार। तो यहाँ पर हमारी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो आप लोगों को भी मैं रिकमेंड करूंगा कि आप भी प्लीज़ इस गेम को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि गेम बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे है, दो सौ रुपये कुछ भी नहीं होते यार। तो आप लोग भी हमारे साथ फिर मल्टीप्लेयर इस गेम को खेल सकते हैं।
आज कोऑप मोड में खेलने के साथ साथ आप हमारे साथ कन्वर्जेशन भी कर सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में हमारे डिस्कॉर्ड का लिंक आपको प्रोवाइड किया गया है, आप फटाफट से यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए और बताइए किस किस ने इस गेम को पहले से परचेज किया हुआ है, एक्सपीरियंस कर चुके हैं और कौन हमारे साथ करने वाले हैं। गाइस स्क्रीन के अपर राइट साइड में आप देख सकते हैं हमारी स्टीम आईडी मेंशन है, that is namokar gaming world. आप यहाँ पर हमें रिक्वेस्ट भेज सकते हैं जैसे कि आप प्ले स्टेशन पर भेजते हैं, ताकि हम आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके आपके साथ पार्टी बनाकर खेल सकें। तो गाइस कौन कौन ज्वाइन कर रहा है हमें फटाफट से बताइए कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक एंड शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स में भी, ताकि वो भी गेम परचेज करके हमारे साथ गेम को एंजॉय कर सके। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। अभी के लिए इजाज़त लेते हैं, फिर मिलते हैं रात के नौ बजे लाइव स्ट्रीम में। तब तक के लिए bye bye and take care.